हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 3.4 का Question number 7। तो Question number 7 हमारा क्या है, a number is divisible by 12, by what other numbers will that number be divisible. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि जैसे कोई नंबर n है और ये जो है 12 से डिविजिबल है, यानी अगर हम इससे 12 से डिवाइड करें तो रिमाइंडर हमें 0 मिल जाएगा। तो हमसे पूछ रहा है कि ये जो n है वो और कौन-कौन नंबर से डिविजिबल होगा। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, सबसे छोटा ऐसा कौन सा नंबर होगा जो 12 से डिविजिबल हो, वो 12 इटसेल्फ होगा। इससे छोटा कोई भी नंबर ऐसा नहीं होगा जो 12 से डिविजिबल हो। 12 वन ज़ा 12। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, 12 जो है वो और किससे किससे डिविजिबल है, जो कि हमारे इसके फैक्टर हों, क्योंकि हर नंबर उसके फैक्टर से ही डिविजिबल होता है। तो 12 के हमें फैक्टर्स यहाँ पे फाइंड आउट करना है। फैक्टर्स ऑफ 12, ये हमारे क्या आएंगे, एक तो 1 होगा, 2 के टेबल में ये आता है तो 2 हमारा इसका फैक्टर होगा, 3 के टेबल में 12 आता है तो 3 इसका फैक्टर होगा, 4 के टेबल में आता है तो ये 4 इसका फैक्टर होगा, फिर 6 के टेबल में आता है तो 6 इसका फैक्टर होगा, उसके बाद में 12 के टेबल में आता है तो 12 भी इसका फैक्टर होगा। और फैक्टर हमेशा इसको डिवाइड करते हैं, तो इसका मतलब आंसर हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा 1 2 3 4 6, क्योंकि यहाँ पे 12 के अदर नंबर्स पूछा है तो 12 हम नहीं लिखेंगे, तो आंसर में ये आएगा। यानी अगर कोई भी नंबर 12 से डिविजिबल है तो वो इन नंबर से भी डिविजिबल होगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।